Hello guys, a very very grand welcome to our channel. आज इस वीडियो में अपन राजस्थान एक परिचय उसके बारे में देखो, ये ये टॉपिक अपन पढ़ेंगे। नामकरण, स्थिति, राजस्थान का क्षेत्रफल, आकार, विस्तार, सीमा, संभागीय व्यवस्था जो है वो बिंदुओं के आधार पर अक्षांश विस्तार और देशांतरीय विस्तार। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाली है, so just listen to me very and very carefully. सबसे पहले आता है अपना राजस्थान का नामकरण। जो राजस्थान है उसका नामकरण कैसे हुआ भाई, किन किन ग्रंथों के आधार पर या फिर इतिहासकारों के अनुसार अपन देखते हैं इसका नामकरण। सबसे पहले अपन देखते हैं ग्रंथों के आधार पर। ग्रंथों के आधार पर अपना एक तो ग्रंथ है ऋग्वेद, रामायण। देखो ऋग्वेद है वो अपना प्राचीनतम ग्रंथ है। हमारे प्रदेश का नाम जो ब्रह्मवर्त है, इसकी जानकारी हमें कहाँ से मिली थी? ब्रह्मा जी के मंदिर से मिली थी, पुष्कर, जो कि कहाँ पर है? पुष्कर है, ठीक है। दूसरा अपना आता है रामायण। रामायण के लेखक सबको पता है कौन है? वाल्मीकि। और रामायण में हमारे प्रदेश का नाम मतलब राजस्थान का नाम मरु कांतार मिला है। क्या मिला है? मरु कांतार, ठीक है। तीसरा आता है महाभारत, या फिर इसे जय संहिता भी बोलते हैं। इनके लेखक है अपने वेदव्यास जी। और हमारे प्रदेश का भाग उल्लेखित, इसके अंदर हमारे प्रदेश का भाग उल्लेखित नहीं है, बट इसके अंदर क्या भाई, मतलब हमारे प्रदेश का भाग उल्लेखित है और वो कौन सा है? विराट नगर, जो बैराठ है, तो जो मतलब फिलहाल कहाँ पर है ये बैराठ? कोटपुतली बहरोड में है। महाभारत में पांडवों ने अपना एक वर्ष जो अज्ञातवास है वो जो राजा विराट है उसके साथ व्यतीत किया था। ये अब हो गया अपना ग्रंथों के आधार पर। अब अपन देखते हैं इतिहासकारों के अनुसार। इतिहासकारों के अनुसार देखिए, सबसे फर्स्ट आता है अपना जॉर्ज थॉमस, जिसे जॉर्ज फिरंगी भी बोलते हैं। राजपूताना शब्द मिला, इसने जॉर्ज थॉमस ने राजपूताना शब्द दिया था 1800 ईस्वी के अंदर। इसकी जानकारी कहाँ मिलती है अपने को? इसकी एक बुक है the military and memoirs of mister George Thomas. क्या नाम है? The military and the memoirs of the mister George Thomas, जिसके लेखक है अपने विलियम फ्रैंकलिन। और इसका प्रकाशन कब हुआ था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 1805 में लंदन में हुआ था। दूसरा आता है अपना कर्नल जेम्स टोड, इसे बोलते हैं अपने घोड़े वाले बाबा, मतलब राजस्थान का जनक भी बोलते हैं। देखो इन्होंने क्या क्या नाम दिया, रायथन, रजवाड़ा और राजस्थान। इनकी बुक का नाम था the annals and antiquities of Rajasthan, ठीक है। इसका प्रकाशन हुआ था अठारह सौ उनतीस में। इसके लेखक कौन है? कर्नल जेम्स टोड। ये समर्पित किसको भाई? यति ज्ञान चंद्र को। और इसके जो सम, संपादक हैं वो कौन है? जो बुक है the Williams and antiquities of Rajasthan, इसके संपादक है अपने विलियम कुक। कौन है? विलियम कुक। इसका जो सेकंड नेम है, मतलब दूसरा भाग है, वो है the central and the western Rajput state of India, ठीक है। ये दूसरा भाग है। इसका प्रकाशन हुआ था 1832 में और पहले हुआ था अठारह सौ उनतीस में। फिर इसका दूसरा मतलब the central and western Rajput state of India, इसका प्रकाशन हुआ 1832 में। तीसरा है अपना जॉर्ज थॉमस ग्रियर्सन। भाषा के आधार पर इन्होंने क्या नाम दिया? राजस्थानी। जैसे कि जानकारी कहाँ से मिलती है? The linguistic survey of India, ठीक है, the linguistic survey of India से। अब अपन देखते हैं जो राजस्थान शब्द है उसका उल्लेख अपने को कहाँ से मिला भाई? राजस्थान शब्द उसका उल्लेख कहाँ है? एक शिलालेख है, बसंतगढ़ शिलालेख। कहाँ पर है ये? बसंतगढ़ है, बसंतगढ़ में सिरोही। और कहाँ पर है? खीमल माता है, वहाँ पर खीमल माता के मंदिर में शिलालेख है। और समय है आठ सौ बयासी विक्रम संवत, या ईस्वी में चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, सॉरी छह सौ बयासी विक्रम संवत, और ईस्वी में चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, छह सौ पच्चीस ईस्वी, ठीक है। और ये शब्द कौन सा शब्द वहाँ पे उल्लेखित है? राजस्थानी या द्वितीय। और शासक कौन थे उस समय? अपने राजा वर्मलान थे। और वंश चावड़ा वंश था भीनमाल में, ठीक है। अब अपन देखते हैं ग्रंथों के आधार पर। ग्रंथों के आधार पर सबसे पहले अपनी आएगी नैणसी ख्यात। इसके लेखक कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोनोद नैन्सी। इसकी एक विशेषता है भाई, इसके अंदर है का प्रयोग नहीं हुआ है, मतलब अपन बोलते हैं राम आम खाता है, राइट लाइक that, तो है का प्रयोग इसमें नहीं है। एक दूसरा आता है अपना राजरूपक। राजरूपक के अंदर भी राजस्थान शब्द का उल्लेख है, जिसके लेखक अपने कौन है? वीरमान जी, ठीक है। अब राजस्थान एक क्वेश्चन है, राजस्थान जो नाम है विधिवत रूप से कब हुआ भाई, वो कब लागू हुआ? 26 जनवरी 1950 को। मास्टर कैप्सूल देखिए। राजस्थान शब्द का अर्थ, इसका अर्थ कोई पूछे तो क्या होगा? राजाओं का स्थान। राजस्थान दिवस कब मनाते हैं अपन? थर्टी मार्च। राजस्थान स्थापना दिवस कब? एक नवंबर। और राजस्थानी भाषा दिवस अभी जो अपन ने सेलिब्रेट किया है ट्वेंटी फर्स्ट फेब को, विधिवत रूप से राजस्थान नाम कब दिया गया? छब्बीस जनवरी 1950, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विधिवत रूप से राजस्थान नाम कब दिया था? 26 जनवरी 1950 गणतंत्र दिवस के दिन। अब अपन देखते हैं, अपन आगे देखो राजस्थान की सीमा। देखो भाई राजस्थान की सीमा देखिए, सबसे पहले ये देखो, ये अपनी उत्तर हो जाएगी, ये दक्षिण पश्चिम और ये अपनी पूर्व दिशा हो जाएगी। अब अपन कुछ विशेष कोण होते हैं वो देखते हैं। उत्तर और पूर्व के मध्य जो कोण बनता है उसे बोलते हैं ईशान कोण। क्या बोलते हैं? ईशान कोण। पूर्व दक्षिण, दक्षिण पूर्व के मध्य जो कोण बनता है उसे बोलते हैं आग्नेय कोण। इधर देखिए, उत्तर और पश्चिम के बीच में जो कोण बनता है उसे बोलते हैं वायवीय कोण। और पश्चिम और दक्षिण, दक्षिण और पश्चिम के मध्य जो कोण बनता है उसे बोलते हैं नैऋत्य कोण। अब अपन देखते हैं राजस्थान की स्थिति कैसे क्या है। देखिए राजस्थान की स्थिति मतलब भारत में राजस्थान की स्थिति कहाँ है भाई? वायवीय कोण के मध्य, मतलब उत्तर पश्चिम दिशा में, ठीक है। अब आता है देश में राजस्थान की स्थिति कहाँ पर है, कौन सी डायरेक्शन में है? उत्तर पूर्व। और सॉरी उत्तर पश्चिम, और इसके मध्य जो कोण बनता है वो कौन सा होगा? उत्तर और पश्चिम के मध्य कोण देखिए, उत्तर पश्चिम, ये हो गया, ये अभी पढ़ा अपन ने भारत में, सॉरी। और इसको वापस से देखिए, विश्व में स्थिति कौन से में होगी भाई? ये होगा अपना उत्तर और पूर्व, ठीक है, और भारत में उत्तर पश्चिम, ठीक है। अब महाद्वीपीय स्थिति में, महाद्वीपीय में कैसे होगा भाई? यानी महाद्वीप अपना एशिया है, एशिया में ये हो जाएगा अपना पश्चिम दक्षिण, मतलब इसके मध्य कोण होता है नर्य कोण। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, I hope आपको समझ में आया होगा। आगे देखिए अब राजस्थान का क्षेत्रफल देखिए, राजस्थान का क्षेत्रफल कितना है सभी को पता है, तीन सौ बयालीस दो सौ उनचालीस। ये तो वर्ग किलोमीटर में, अगर वर्ग मील में पूछे तो एक सौ बत्तीस एक सौ चालीस, ठीक है। वर्ग किलोमीटर तीन सौ बयालीस दो सौ उनचालीस और वर्ग मील में एक सौ बत्तीस एक सौ चालीस। देश में राजस्थान का स्थान कौन सा है? प्रथम। एक नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग हुआ, ठीक है, मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ को सेपरेट कर दिया। कब? फर्स्ट ऑफ नवंबर 2000 को। देश के चार बड़े राज्य राजस्थान, एमपी, महाराष्ट्र और यूपी। देश के कुल क्षेत्रफल का राजस्थान कितना भाग बनाता है? दस पॉइंट चौवालीस प्रतिशत। और देश का कुल क्षेत्रफल कितना है? बत्तीस सतासी दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। और राजस्थान का क्षेत्रफल कितना है भाई? अभी अभी बताया था, राजस्थान का क्षेत्रफल है अपना एक सौ बत्तीस एक सौ चालीस वर्ग मील और किलोमीटर में तीन सौ बयालीस दो सौ उनचालीस किलोमीटर, ठीक है। अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सबसे जो बड़ा जिला है वो अपना जैसलमेर है और सबसे छोटा अपना दूदू है, चेंज हो गया अभी ये। अब देखिए राजस्थान क्षेत्रफल के आधार पर, क्षेत्रफल के आधार पर अपना राजस्थान इतना है कि इजराइल से सत्रह गुना, मतलब सत्रह इजराइल, अब सॉरी इजराइल का सेवनटीन मल्टीपल इतना है अपना रा, राजस्थान। और श्रीलंका से पाँच गुना है, ब्रिटेन से दो गुना है और जापान, पोलैंड, वियतनाम, जर्मनी के लगभग बराबर है। अब ये देखिए उत्तर दक्षिण, उत्तर दक्षिण की जो अपनी लंबाई होती है वो आठ सौ छब्बीस किलोमीटर। अब आएगा अपना पूरा पश्चिम की, ये कितनी होगी भाई? एट सिक्स नाइन किलोमीटर, ठीक है। और इनके बीच में जो डिफरेंस है वो कितना है? Forty three kilometre. आगे देखिए अपन राजस्थान का जो आकार है वो पढ़ते हैं अपन। राजस्थान का आकार अब अलग अलग साइंटिस्ट ने अलग अलग बताया। देखिए राजस्थान का आकार पतंगाकार या फिर रोम्बस भी होता है, एक अपना विषम कोणीय चतुर्भुज, दो आकार बताए हैं। अब ये पतंगाकार किस कौन से ने बताया भाई? अपने प्रोफेसर टी एच हैंडले ने बताया है। और, और किस आधार पर बताया? लंबाई चौड़ाई के आधार पर। और ये विषम कोणीय किस आधार पर बताया? विकिरण के आधार पर। और किन्होंने बताया है? वैगनर ने, ठीक है। अब देखिए ये मैंने पढ़ा दिया, फिर से देख लीजिए आप एक बार। उत्तर दिशा के अंदर जो कोई अगर अपन से पूछा जाए क्वेश्चन, जो राजस्थान है, राजस्थान की सबसे उत्तर में कौन सा जिला, कौन सी तहसील और कौन सा गांव आता है? कौन सा जिला आएगा? श्री गंगानगर। पूर्व में धौलपुर, ठीक है। एक बार इसको देखिए, this is a very important. उत्तर के अंदर क्या आएगा अपना? श्री गंगानगर, पूर्व में धौलपुर और इधर दक्षिण में बांसवाड़ा, पश्चिम में जैसलमेर। और तहसील देखिए अब, उत्तर में तहसील भी गंगानगर हो जाएगी, यहाँ पर राजाखेड़ा जो कहाँ पर है? धौलपुर में, और यहाँ पर कुशलगढ़ जो बांसवाड़ा में है, और यहाँ पे तहसील शम। अब अपन गांव भी देखते हैं, गंगानगर के अंदर कौन सा गांव है? अपना कोणा गांव आएगा, और इधर धौलपुर के अंदर सिलाना गांव हो जाएगा। यहाँ पर क्या होता है भाई, राजस्थान में सर्वप्रथम सूर्योदय होता है, ठीक है, कहाँ पर? धौलपुर के अंदर। और यहाँ पर गांव बोरकुंड हो जाएगा, और यहाँ पर अपना कटरा गांव हो जाएगा, ठीक है। कोणा, बोरकुंड, कटरा, सिलाना, ठीक है। आगे देखिए अब, पृथ्वी अपने अक्ष पर जो घूर्णन है वो कैसे करेगी भाई? पश्चिम से पूर्व की ओर करेगी, ठीक है। कैसे कर देगी? पश्चिम से पूर्व की ओर करेगी, मतलब पप्पू, राइट, पश्चिम से पूर्व की ओर। Don't be mind it, okay. अब अपन नेक्स्ट देखते हैं, राजस्थान का अक्षांशीय व देशांतरीय विस्तार, अपना ये टॉपिक है। अक्षांश, अब देखिए अपने को पता होना चाहिए कि अक्षांश और जो देशांतर वो रेखाएं कौन सी होती हैं। ये जो ऐसे रेखाएं हैं वो क्या होंगी अपनी अक्षांश, मतलब पश्चिम से पूर्व या फिर पूर्व से पश्चिम अक्षांश रेखाएं हो जाएंगी, और ऐसे उत्तर से दक्षिण ये वाली रेखाएं हो जाएंगी अपनी देशांतर रेखाएं, ठीक है। अब देखिए एक क्वेश्चन है, निम्न में से ग्लोब में कुल अक्षांश रेखाएं कितनी होंगी, ठीक है। ऑप्शन नहीं दिए मैंने, अगर पूछे कि इस ग्लोब के अंदर कुल अक्षांश रेखाएं, भाई ग्लोब के अंदर अक्षांश रेखाएं कितनी होगी? 179, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ये है अक्षांश रेखाएं, ये जो रेखाएं हैं वो वो कितनी होगी? 179। अब आता है अक्षांश कितने हैं, अक्षांश मतलब पॉइंट, ठीक है, कितने पॉइंट हैं ऐसे? 181, कितने हैं? एक सौ इक्यासी। ये जीरो वाला भी तो काउंट हो गया यहाँ पे, ठीक है। आगे देखिए अब अक्षांश किसे बोलेंगे? ग्लोब में पूर्व से पश्चिम खींच खींची गई काल्पनिक रेखा, इसे क्या बोलेंगे? अक्षांश रेखाएं। और कुल कितनी है? 179। अक्षांश किसे बोलेंगे? ग्लोब में जीरो डिग्री अक्षांश से उत्तर, मतलब उत्तर से लेके दक्षिण के बीच की कोणीय दूरी, वो क्या कहलाएगी भाई? अक्षांश। और कुल अक्षांश कितने होते हैं अपने? एक सौ इक्यासी होते हैं। हमारा राजस्थान अक्षांश के आधार पर कहाँ है भाई? उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम, मतलब यहाँ पर उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, ठीक है।
अब आगे देखिए, राजस्थान का अक्षांशीय विस्तार क्या है? तेईस डिग्री ज़ीरो तीन मिनट से उत्तरी अक्षांश से, मतलब ये तेईस डिग्री ज़ीरो तीन उत्तरी अक्षांश से कितना होगा? तीस डिग्री बारह मिनट उत्तरी अक्षांश। उत्तरी अक्षांश यही है, मतलब राजस्थान की जो अब अक्षांश स्थिति है वो कहाँ पर? उत्तर में है, ठीक है। राजस्थान का अक्षांशीय विस्तार कितना होगा? इन दोनों का डिफरेंस निकाल लेंगे, तेईस जीरो तीन का और तीस बारह का, तो कितना आएगा भाई? सात डिग्री ज़ीरो नौ मिनट। अब अपन देखते हैं देशांतरीय विस्तार। देशांतरीय विस्तार देखिए, देशांतर मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ आप लोगों को देशांतर क्या होता है। अब आगे देखिए, देशांतर रेखाएँ ग्लोब में उत्तर से दक्षिण की ओर, मतलब उत्तर से जो दक्षिण की ओर खींची गई रेखाएँ होती है वो क्या काल्पनिक रेखा क्या होंगी? देशांतर। देशांतर किसे बोलेंगे? ज़ीरो डिग्री देशांतर से पूर्व व पश्चिम तक कोणीय दूरी, मतलब पूर्व और पश्चिम से कोणीय दूरी, जो पूर्व और पश्चिम है इन दोनों के बीच में जो कोणीय दूरी होगी उसे क्या बोलेंगे अपन? देशांतर बोलेंगे, राइट। देशांतर इधर देखिए, ज़ीरो डिग्री देशांतर से पूर्व व पश्चिम तक कोणीय दूरी से क्या बोलेंगे? देशांतर। कुल देशांतर कितने होंगे भाई? टोटल कितने होंगे? टोटल देशांतर थ्री सिक्सटी होंगे। कितने होंगे? थ्री सिक्सटी, ठीक है। अब आगे देखिए, राजस्थान देशांतर के आधार पर, अक्षांश के आधार पर तो पूर्-, पूर्वी में था, पूर्वी गोलार्ध में, और देशांतर के आधार पर किसमें है? पूर्वी, सॉरी, अक्षांश के आधार पर कहाँ था? उत्तरी गोलार्ध में, और देशांतर के आधार पर राजस्थान कहाँ है अपना? पूर्वी गोलार्ध के अंदर। कहाँ है? पूर्वी गोलार्ध में। राजस्थान का देशांतरीय विस्तार कितना होगा? वैसे निकालेंगे अपन सिक्सटी नाइन थर्टी और इधर हो जाएगा अपना seventy eight degree seventeen minute. इन दोनों का अंतर कितना होगा भाई? आठ डिग्री सैंतालीस मिनट। कितना होगा? आठ डिग्री सैंतालीस मिनट। ये अपना देशांतरीय अंतर, देश तो ये देशांतरीय होगा और अक्ष-, जो अपना अक्षांश है वो अपन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। आगे देखिए, अक्षांश विस्तार कितना था? सात डिग्री जीरो नौ मिनट, और देशांतरीय कितना आया है अपना? देशांतरीय विस्तार आठ डिग्री सैंतालीस मिनट, राइट। तो अपन से कोई क्वेश्चन पूछे, राजस्थान का दक्षिणतम अक्षांश कौन सा होगा भाई? तेईस डिग्री जीरो तीन। दक्षिणतम कौन सा होगा? तेईस डिग्री जीरो तीन मिनट। अब अपन पढ़ते हैं समय का निर्धारण। समय का निर्धारण कैसे करेंगे भाई? देशांत समय का निर्धारण एज we know that देशांतर से होता है। किससे होता है? देशांतरों का अंतर। देशांतर से कैसे होगा? एक डिग्री देशांतर पर एक डिग्री देशांतर पार करने में लगा समय कितना होगा? चार मिनट का, और एक मिनट चार सेकंड का समय। राज्य में पूर्वी दिशा से पश्चिमी दिशा में सूर्योदय होने में लगा समय, मतलब उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम, पूर्वी दिशा से इधर पश्चिमी दिशा में लगा समय कितना होगा? मतलब ये क्या हो जाएगा? देशांतरी विस्तारित तो है अपना आठ डिग्री सैंतालीस मिनट, इसका समय निकालेंगे आठ डिग्री सैंतालीस मिनट, तो मतलब डिग्री को चेंज करते हैं तो कितना आता है? चार मिनट, तो इसको फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, और सैंतालीस ये क्या मिनट, मिनट को सेकंड में करेंगे तो मतलब फोर से फिर से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा भैया? इसको चेंज कर लिया अपन ने, thirty five minute eight second हो जाएगा। ठीक है, अब अपन पढ़ते हैं सीमा। सीमा बड़ी इंपॉर्टेंट है भाई। स्थलीय सीमा देखिए, स्थलीय सीमा कितनी है टोटल? पाँच हज़ार नौ सौ बीस, five thousand nine hundred twenty kilometre. ये टू पार्ट्स में डिवाइड होती है। एक तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा, मतलब कितने राष्ट्रों के साथ अपना राजस्थान सीमा लगा रहा है। एक अंतर्राज्यीय सीमा, मतलब कितने राज्यों के साथ अपना राजस्थान सीमा लगा रहा है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा एक हज़ार सत्तर है, मतलब दस सत्तर अंतर्राष्ट्रीय, और बच गई वो मतलब अड़तालीस पचास कितनी होगी अपनी अंतर्राज्यीय होगी। अब अपन पहले पढ़ते हैं अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा। देखिए अंतर्राष्ट्रीय जो सीमा है कौन सी दिशा में होगी भैया? उत्तर पश्चिम, ये वाली उत्तर पश्चिम हो जाएगी। इसका जो लाइन कौन सी होगी अपनी? रेड क्लिफ लाइन। और निर्धारण सात अगस्त उन्नीस उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया था। मध्य राजस्थान और पाकिस्तान, इधर राजस्थान उधर पाकिस्तान, कितनी है? दस सत्तर। प्रारंभिक बिंदु कौन सा है? मतलब श्री गंगानगर से लेके बाड़मेर तक है। गंगानगर के अंदर भी कौन सा है? हिंदूमल कोट। और इधर बाड़मेर कौन सा होगा? बाखासर, जो सागढ़ है वहाँ पर बाड़मेर में हो जाएगा। विशेषता क्या है भाई? इसका निर्धारण कलम से किया गया था भाई, कलम से निर्धारित कर दी। ये अपनी क्या है? रेड क्लिफ है। अब ये कितनी थी भाई? दस सत्तर, राइट। अब अपन पढ़ते हैं पाकिस्तान, जो पाकिस्तान के कितने प्रांत होते हैं जो अपने राजस्थान के साथ सीमा लगाते हैं भाई, कितने हैं? दो हैं। एक तो अपना पंजाब, सॉरी अपना नहीं, पाकिस्तान का पंजाब और पाकिस्तान का सिंध। पंजाब के कौन कौन से राज्य हैं भाई? बहावलनगर, बहावलपुर, रहीम रहीम यार खां और सिंध के सुकुर, घोटकी, खैरपुर, सगर और उमरकोट और एक और बच गया थार पारकर। ठीक है, अब अपन पढ़ते हैं, देखिए अंतर्राष्ट्रीय सीमा इस डायग्राम के थ्रू अपन समझ लेंगे। ये पाकिस्तान का हो गया अपना, ये राजस्थान हो गया। राजस्थान के कौन कौन से अपने डिस्ट्रिक्ट हो गए? श्री गंगानगर, अनूपगढ़, बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर। और पाकिस्तान के दो प्रांत थे, पंजाब प्रांत और सिंध प्रांत। पंजाब प्रांत के बहावल नगर था अपना, बहावलपुर था, रही, रहीम यार खां था। सिंध का घोटकी सुकुर, घोटकी सुकुर, खैरपुर, संगर और उमरकोट, थार पारकर।
इसको याद दो दो के पेयर बना के याद कर लो इसको, घोटकी, सुकुर, खैरपुर, सगर और उमरकोट, थारपारकर, ठीक है। जो ये अपना बहावल नगर है वो कितने के साथ सीमा लगाता है? श्री गंगानगर और अनूपगढ़ के साथ। और बहावलपुर है वो कितने के साथ सीमा लगाएगा? अनूपगढ़, बीकानेर और जैसलमेर के साथ, ठीक है। अब आता है रहीम यार खां, ये किसके साथ लगाए भाई? जैसलमेर के साथ। अब अपना ये घोटकी, सुकुर, खैरपुर, ये सारे किसके साथ लगाएँगे? जैसलमेर के साथ। संगर किसके साथ लगाएगा भाई? जैसलमेर और बाड़मेर के साथ, ठीक है। उमरकोट और थार पार करिए ओनली बाड़मेर के साथ। इसको देखिए मैंने अलग अलग भी डिफ्रेंशिएट करके लिख रखा है। बहावल नगर ये ऑलरेडी बता चुकी हूँ, श्री गंगानगर और अनूपगढ़ के साथ, बहावलपुर, अनूपगढ़, बीकानेर और जैसलमेर के साथ। रहीम यार खां ओनली जैसलमेर के साथ, मतलब ओनली ऐसा पाकिस्तान का जिला जो सिर्फ जैसलमेर के साथ सीमा लगाता वो क्या हो जाएगा? रहीम यार खां, ठीक है। अब पाकिस्तान का वह जिला जो अपने राजस्थान के अनूपगढ़, बीकानेर और जैसलमेर तीनों के साथ सीमा लगाता वो हो जाएगा बहावलपुर। पाकिस्तान का वह जिला जो अपना अपने श्री गंगानगर और अनूपगढ़ के साथ सीमा लगाता है वो हो जाएगा बहावल नगर। अब आता है पाकिस्तान के वह तीन जिले जो सिर्फ जैसलमेर के साथ, सॉरी पाकिस्तान के वह तीन जिले जो जैसलमेर के साथ सीमा लगाते हैं, तीनों के तीनों घोटकी, सुकुर और खैरपुर जैसलमेर के साथ, ठीक है। और आता है अपना उमरकोट थार पारकर, ये किसके साथ? बाड़मेर के साथ। संगर ये दो के साथ लगाता है, जैसलमेर और बाड़मेर के साथ। अब अपना मास्टर कैप्सूल देखिए। भारत व पाकिस्तान के मध्य कुल रेड क्लिफ का बत्तीस पॉइंट बत्तीस प्रतिशत राजस्थान सीमा बनाता है। कौन बनाता है भाई? बत्तीस पॉइंट बत्तीस राजस्थान। राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा का अठारह पॉइंट जीरो सात भाग क्या है भाई? अंतरराष्ट्रीय, ठीक है। अठारह पॉइंट जीरो सात क्या है? अंतर्राष्ट्रीय। सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला जिला, सबसे अंतर्राष्ट्रीय सीमा कौन लगाता भाई? जैसलमेर। और न्यूनतम अपना बीकानेर। राजस्थान में केवल दो जिले जो अंतर्राष्ट्रीय व अंतर्राज्यीय दोनों सीमा लगाने वाले कौन कौन से हैं? एक तो अपना गंगानगर हो गया और एक बाड़मेर हो गया। गंगानगर है वो अंतर मतलब राष्ट्र तो हो गया अपना पाकिस्तान और राज्य हो गया पंजाब, और बाड़मेर राष्ट्र हो गया अपना पाकिस्तान और राज्य क्या हो जाएगा? गुजरात, ठीक है। राजस्थान के तीन जिले केवल अंतरराष्ट्रीय सीमा लगाते हैं। कौन कौन से होंगे वो ओनली अंतरराष्ट्रीय बनाते सीमा लगाते हैं? अनूपगढ़, बीकानेर और जैसलमेर, ठीक है। सात अगस्त 2023 से पहले राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा कितनी थी भाई? श्री गंगानगर है वो 210 किलोमीटर, बीकानेर एक सौ अड़सठ किलोमीटर, जैसलमेर चार सौ चौंसठ। सर्वाधिक मतलब कौन था? जैसलमेर। और अभी कौन है भाई? अभी भी जैसलमेर है। और सबसे कम कौन है? बीकानेर, ठीक है।
और बाड़मेर दो सौ अट्ठाईस, ठीक है। राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय, अब अपन अंतर्राष्ट्रीय अपन ने पढ़ ली, अब अपन क्या पढ़ेंगे? अंतर्राज्यीय सीमा, ये कितनी होगी भाई? वो कितनी थी? दस सत्तर, ये कितनी होगी? अड़तालीस पचास किलोमीटर। अब देखिए भाई बहुत इंपॉर्टेंट है ये, जो पंजाब है वो कितनी सीमा बनाता है, कितनी सीमा है उसकी? 89 किलोमीटर, हरियाणा की बारह बासठ, यूपी 877, एमपी की 1600 और गुजरात की दस बाईस। राजस्थान के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाले राज्यों जो आरोही या फिर अवरोही क्रम है वो देख लीजिए अपना। अपना सबसे पहले क्या हो जाएगा? पंजाब जो सिर्फ 89, फिर यूपी, गुजरात, हरियाणा, एमपी, ये बढ़ते हुए क्रम में है, ठीक है। पंजाब 89 ही करता है और यूपी 877, गुजरात दस बाईस, हरियाणा दस बासठ और एमपी सोलह सौ, ठीक है। ये तो याद हो जाएंगे भाई। पंजाब तो 89 ही हो गया और अपना यूपी आठ सौ सतहत्तर हो गया और जो गुजरात है वो दस बाईस और हरियाणा कितना होगा? दस बासठ और फिर क्या, सॉरी बारह बासठ, हरियाणा बारह बासठ है और फिर एमपी कितना होगा अपना? सोलह सौ, ठीक है। ये क्वेश्चन आप बहुत बार आ चुका है कि अवरोही और आरोही क्रम। अब अपना फर्स्ट आता है पंजाब राज्य, किस दिशा में है भाई ये? उत्तर दिशा में। कौन सी दिशा में है भाई? पंजाब राज्य कौन सी दिशा में है? उत्तर दिशा में, ठीक है। और कितनी सीमा लगाता है ये? 89 किलोमीटर। विशेषता क्या है इसकी? राजस्थान के साथ न्यूनतम सी, सीमा वाला, ठीक है। कौन सी सीमा वाला? सबसे कम सीमा लगाता है ये। अब राजस्थान के दो जिले हैं, एक तो श्री गंगानगर जो सर्वाधिक सीमा लगाता है और एक हनुमानगढ़। और इधर पंजाब के कौन कौन से हैं अपने? फाजिलका और श्री मुक्तसर साहिबा, ठीक है, ये पंजाब के हैं। आगे देखिए, अब अपना आता है हरियाणा। हरियाणा की दिशा कौन सी दिशा से लगाता है भाई ये? उत्तर पूर्व, ठीक है, उत्तर पूर्व। अब राजस्थान के आठ जिले हैं भाई, इसमें कौन कौन से हैं? इसकी सीमा कितनी होगी? बारह बासठ। हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू, नीम का थाना हो जाएगा और क्या होगा? कोटपुतली, बहरोड, खैरथल तिजारा, अलवर, डीग। और हरियाणा के साथ सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, भिवानी, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी और मेवात। अब नेक्स्ट आता है अपना यूपी, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश इसकी दिशा कौन सी होगी? पूर्वी सीमा आठ सौ सतहत्तर किलोमीटर। राजस्थान के तीन जिले और यूपी के सिर्फ दो, आगरा। राजस्थान के कितने हो जाएंगे? डीग, भरतपुर और धौलपुर, और ये वाले आगरा और मथुरा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अपना एमपी आ जाएगा। एमपी इसकी दिशा कौन सी होगी? दक्षिण पूर्वी। सीमा कितनी होगी भाई? 1600 किलोमीटर। और सर्वाधिक सीमा बनाने वाला राज्य यही है, कौन सा है? एमपी। और इसके जिले देख लीजिए, दस जिले हैं राजस्थान के। धौलपुर, करौली, सवाईमाधोपुर, कोटा, बारां, झालावाड़, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा। अब आता है अपना एमपी। एमपी के कौन कौन से होंगे भाई?
मुरैना, श्योपुर, शिवपुरी, मैना, ओ सॉरी मुना, ये क्या और क्या हो जाएगा भाई? आगर मालवा, राजगढ़, नीमच, मंदसौर, रतलाम और झाबुआ, ठीक है। आगे देखिए अब कोटा और चित्तौड़गढ़ एमपी के साथ दो बार दो बार सीमा कौन कौन लगाते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया। कोटा और चित्तौड़गढ़। नीमच राजस्थान राज्य के तीन, तीनों ओर से घिरा है भाई। राजस्थान राज्य को तीनों ओर से किसने घेर रखा है? नीमच ने। अब नेक्स्ट आता है गुजरात। गुजरात की दिशा दक्षिण पश्चिम हो गई, सीमा दस बाईस हो गई, ठीक है। और राजस्थान के जिले कौन कौन से हो जाएंगे? छह जिले हैं, बाड़मेर, सांचौर, सिरोही, उदयपुर, डूंगरपुर और बांसवाड़ा, ठीक है। और गुजरात के कच्छ, बनासकांठा, साबरकांठा, अरावली, महिसागर और दाहोद, ठीक है। अब अब अपना आ गया मास्टर कैप्सूल, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। राजस्थान के कितने जिले दो राज्यों में से सीमा बनाते हैं भाई? एक तो हनुमानगढ़ हो गया, डीग, भरतपुर, सॉरी हनुमानगढ़, डीग, धौलपुर, बांसवाड़ा। हनुमानगढ़ पंजाब और हरियाणा, डीग हरियाणा यूपी, धौलपुर यूपी एमपी। बांसवाड़ा कौन सा होगा भाई? किसके साथ लगाता है? एमपी और गुजरात, ठीक है। राजस्थान का जिला जो सर्वाधिक जिलों से सीमा लगाता है, अब कौन सा होगा? पहले तो ये पाली था और अब कौन सा हो गया? जयपुर ग्रामीण। दस जिलों के साथ लगाता है, जयपुर, दूदू, टोंक, दौसा, अलवर, कोटपुतली, बहरोड, नीम का थाना, सीकर, डीडवाना, कुचामन और अजमेर। पुरानी बात, पहले जिला कौन सा था? पाली। सर्वाधिक मतलब पहले आठ जिलों के साथ ये सीमा लगाता था। अब आता है अपना राजस्थान, उसका कुल सीमावर्ती जिले कितने हैं इसमें? अड़तीस। कुल जिले कितने हुए हैं भाई? पचास हैं। इसमें अंतर्राज्य राष्ट्रीय पाँच हो गए और केवल अंतर्राष्ट्रीय कितने हो जाएंगे? तीन। और अंतर्राज राज्यीय जिले कौन कितने हो जाएंगे? पच्चीस। अंतर्राष्ट्रीय पाँच, अंतर्राज्यीय पच्चीस और केवल अंतर्राज्यीय तेईस, ठीक है। कुल आंतरिक जिले बाईस हो जाएंगे, बाहर के अट्ठाईस है तो अंदर बाईस हो गए, टोटल पचास ही तो है। न तो अंतर्राज्यीय और न ही अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगाते हैं, ठीक है। आगे देखिए, अब आता है अपना नेक्स्ट कर्क रेखा। कर्क रेखा सभी को पता है, तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश से लेकर तेईस डिग्री तीस मिनट उत्तरी अक्षांश, ठीक है। बीच में क्या होती है इसके? भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा, ठीक है, जीरो डिग्री अक्षांश। कर्क रेखा भारत में कहाँ से गुजरती है? मध्य भाग से, ठीक है। मध्य भाग से कि, इसके कितने जिले आएंगे? राजस्थान, एमपी, मिजोरम, त्रिपुरा, गुजरात, झारखंड, वेस्ट बंगाल। और राजस्थान में भाई कहाँ से? नीचे से गुजर, दक्षिण भाग से। इसमें मेन तो एक ही अपना बांसवाड़ा और जो डूंगरपुर है उसका ओनली नीचे वाला दक्षिणतम भाग, ठीक है। चीखली गांव है, गांव कौन सा है? चीखली। और बांसवाड़ा मध्य से यानी छींच गांव।
कर्क रेखा के सबसे नज़दीक कौन है? बांसवाड़ा। और सबसे दूर गंगानगर हो गया। ठीक है, आगे देखिए, सीधापन घटेगा, तिरछापन बढ़ेगा। ठीक है, रोम्बस वगैरह है, ये रोम्बस वाला बताया था ना राजस्थान की स्थिति। अब अपन पढ़ते संभागीय व्यवस्था, कि कौन से संभाग में कितने कितने जिले हैं। देखिए, सॉरी सॉरी गाइस सॉरी, अब देखिए सॉरी गाइस थोड़ा डिस्टर्बेंस हो गया था बीच में। संभागीय व्यवस्था डिवीज़न देखिए, शुरुआत कब हुई थी इसकी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1949 के अंदर। किसने की थी? उस टाइम पे मुख्यमंत्री थे अपने हीरालाल शास्त्री। और कितने संभाग बनाए शुरुआत में? पांच, जयपुर, बीकानेर, जोधपुर, कोटा और उदयपुर। फिर समाप्त कब हुई हुई ये? सोलह सौ बासठ में। और उस टाइम पे मुख्यमंत्री थे अपने मोहनलाल सुखाड़िया। फिर ये फिर से शुरू हो गई भाई, कब हुई? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ सतासी। उस टाइम पे हरिदेव जोशी मुख्यमंत्री थे। इनकी विशेषता है एक हाथ वाले हैं ये। फिर छठवां संभाग बनाया अजमेर। फिर 2005 में अपनी आई वसुंधरा राजे, उन्होंने सातवां बना दिया भरतपुर। फिर अपने अशोक गहलोत सात अगस्त 2023 को कितने बना दिए उन्होंने? एट्थ संभाग, नाइन्थ और टेंथ, बांसवाड़ा, पाली और सीकर। अब अपन वन बाई वन पढ़ते हैं इनको। सीकर संभाग में कितने जिले हैं भाई? चार हैं। कौन कौन से? सीकर, चूरू, झुंझुनू, नीमका थाना। बांसवाड़ा में बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़। पाली, पाली में पाली, जालोर, सिरोही, सांचौर। भरतपुर के अंदर कौन कौन से होंगे? भरतपुर, डीग, सवाई माधोपुर, गंगापुर सिटी, करौली और धौलपुर। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, अजमेर के अंदर कितने होंगे भाई? अजमेर, ब्यावर, केकड़ी, नागौर, डीडवाना, कुचामन, टोंक, शाहपुरा। कोटा के अंदर कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़। ठीक है, उदयपुर में उदयपुर, सलूम्बर, राजसमंद, चित्तौड़गढ़ और भीलवाड़ा। ठीक है, देखिए भीलवाड़ा है वो तो उदयपुर के अंदर है, और शाहपुरा एक आध शाहपुरा है ना, वो कहाँ पर है भाई, बता सकता है कोई? शाहपुरा देखिए भीलवाड़ा है वो किसके अंदर है? उदयपुर के अंदर। और अपना एक जो भीलवाड़ा से ही अलग हुआ है ये, वो किसके अंदर आएगा भाई? देखिए आगे पढ़िए पहले, बाद में देखते हैं इसको। हो गया यहाँ तक।
अजमेर है उसके अंदर आता है शाहपुरा, ठीक है। बीकानेर के अंदर बीकानेर, अनूपगढ़, गंगानगर, हनुमानगढ़। जोधपुर के अंदर जोधपुर, जोधपुर ग्रामीण, फलोदी, जैसलमेर, बाड़मेर, बालोतरा। जयपुर के अंदर जयपुर, जयपुर ग्रामीण, दूदू, कोटपुतली, बहरोड, अलवर, खैरथल, तिजारा और दौसा। तो अपन ने इस वीडियो में अपना मोस्टली जो टॉपिक्स है वो कवर किए हैं। I hope ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल होगी। और इसी चैनल पे अपन जो टोटल ज्योग्राफी है, टोटल मतलब जो राजस्थान जीके है उसको अपन कवर करेंगे। अभी अपनी ये ज्योग्राफी चल रही है। I hope ये वीडियो आपके लिए बहुत बहुत बेनिफिशियल होगी। Thank you. Ram Ram.